I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise.
Hi guys welcome back to my channel. तो आज मैं आप लोग के साथ एक अनदर स्किन केयर वीडियो के साथ हाजिर हूँ, जो कि बहुत हेल्पफुल है और बहुत अफोर्डेबल प्रोडक्ट के साथ है। और winterskincareroutine है, क्योंकि इस समय आपकी स्किन बहुत ही ड्राई हो जाती है, बहुत ही टैन हो जाती है, तो बहुत ही आसान नुस्खा है आपको टैनिंग हटाने का, आपकी स्किन को सॉफ्ट एंड सफल बनाने का। तो यहाँ पे मैं क्लिनजिंग से स्टार्ट कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने आयुर का क्लिनजिंग मिल्क लिया हुआ है और इसे मैं अच्छे से अपने फेस पे अप्लाई करके और मसाज करूँगी। ये बहुत ही अच्छा और अफोर्डेबल है, आपको अराउंड फिफ्टी रुपीज़ में आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पे अवेलेबल मिल जाएगा और ऑल स्किन टाइप्स है और बहुत ही पुराना और ट्रस्टेड ब्रांड है आयुर। तो मैं हमेशा इसे ही अपने स्किन केयर में इंक्लूड करती हूँ। देन इसके बाद पूरा मसाज हो जाने के बाद मैं इसे क्लीन कर लूँगी अच्छे से स्पॉन्ज की हेल्प से। एंड देन इसके बाद हम अप्लाई करेंगे स्क्रब। सो स्क्रब आप सभी जानते हैं, मैं मिल्क एंड हनी का शुगर स्क्रब यूज़ करती हूँ, जो कि फेस, बॉडी, नेक, लिप्स, हर आ, मतलब हर बॉडी के हर पार्ट के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है। बहुत ही माइल्ड स्क्रब है गाइस, इससे टैनिंग भी हट जाती है और आपकी स्किन बहुत ही सॉफ्ट और सपल हो जाती है। जो भी डेड स्किन है वो भी निकल जाती है। तो आज मैं बाहर वीडियो बना रही हूँ सनलाइट में, तो आप देख सकते हैं आपको रिजल्ट एकदम साफ दिखेगा इसका। सो, इसे अच्छे से फेस एंड नेक पे मसाज करना है five to six minute and then इसके बाद में आपको इसको वॉश ऑफ कर लेना है या स्पंज की हेल्प से इसे क्लीन कर लेना है। तो आपको बहुत ही अच्छे से अपना स्क्रब करना है ताकि जो भी डेड स्किन है, मेरे काफ़ी टाइम से स्किन केयर नहीं किया हुआ था तो इस वजह से मैं अभी कर रही हूँ। तो सोचा मैं आप लोग के साथ भी शेयर कर दूँ क्योंकि विंटर स्टार्ट हो चुके हैं। तो इसके बाद मैं यहाँ से इसे क्लीन कर लूँगी स्क्रब को मिरर में देखते हुए, क्योंकि ये छोटा सा मिरर है मेरे पास, तो उसी के उससे मैं देख रही हूँ। देन इसके बाद मैं यहाँ पे एक ब्लैक हेड रिमूवर की हेल्प से अपने जितने भी dead skin, white head, black heads हैं उसे हटा दूँगी एंड क्लीन कर लूँगी उसे अच्छे से। ये आपको किसी भी मेडिकल स्टोर में फिफ्टीन फिफ्टीन रुपीज़ और ट्वेंटी रुपीज़ में आपको मिल जाएगा। मैं भी एक लोकल मार्केट से ही लेके आई थी इसे। देन इसके बाद मेरे ब्लैक हेड्स क्लीन हो जाने के बाद में मैं पूरा फेस क्लीन कर लूँगी। देन इसके बाद मैंने बायोटिक का हनी ग्लो टोनर यूज़ किया है, बहुत ही अच्छा टोनर है गाइज़ ये, और मैं हमेशा इसे वीकली सी टी एम में इंक्लूड करती हूँ। इससे आपके जो पोर्स हैं वो क्लीन हो जाते हैं और बंद हो जाते हैं ताकि पिंपल्स की प्रॉब्लम ना हो। एंड देन इसके बाद में आपके फेस जो है वो बिल्कुल टाइट, मतलब जो स्किन आपकी ढीली होती रहती है वो बहुत ही टाइट हो जाती है।
सो, इसके बाद मैं यहाँ पे एक अदर प्रोडक्ट यूज़ कर रही हूँ जो मैंने आप लोग के साथ शेयर किया था। इसका रिव्यू अगर आप चाहें तो जाके देख सकते हैं मेरे चैनल पे। सो, ये मैंने यूज़ किया है एवर यूथ का peel off mask orange peel off mask है गाइस काफ़ी अच्छा है। सो, मैंने आप लोगों को कहा कि मैंने बहुत टाइम से आ, मतलब प्रॉपर स्किन केयर नहीं किया हुआ था cleanup नहीं किया हुआ था तो मैं वो क्लीन कर रही हूँ। तो मैं वो क्लीन एकदम बिल्कुल अच्छे से मैं आ, क्या कहते हैं सीटीएम कर रही हूँ। और बहुत ही अच्छा मतलब इसका जो रिज़ल्ट है बहुत ही अच्छा लगा मुझे। और मैं इसे फेस पे अप्लाई करने के बाद में फिफ्टीन मिनट छोड़ छोड़ देने के बाद में मैं इसे अब निकालना स्टार्ट कर रही हूँ। तो आपको कभी भी हमेशा आपको नीचे से ही स्टार्ट करना है, आप ऊपर से स्टार्ट मत कीजिए क्योंकि इससे जो पील ऑफ़ मास्क है ये ड्राई हो जाने के बाद में आपकी स्किन के साथ निकलता है और ऐसे में स्किन ढीली होने के चांसेस हो सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि मैं इसे नीचे से निकाल रही हूँ और इसको नीचे से ही आपको निकालना है ताकि जो अपर डायरेक्शन में आप निकालेंगे तो आपकी स्किन में कोई इफ़ेक्ट नहीं होगा। तो इसके बाद नीचे के निकाल लेने के बाद में मैं जो भी बाकी बचे हुए ए, जो एरियाज़ हैं फेस के वहाँ से मैं निकाल रही हूँ। या आप देख सकते हैं किस तरह से निकल रहा है। थोड़ा बहुत दर्द हो सकता है जिनके फेस पे अभी फेशियल हेयर्स हैं, मेरे फेस पे नहीं है तो इस वजह से ये आप देख सकते हैं मेरा पूरा क्लीन हो चुका है। इसके बाद मैं इसे अच्छे से पानी की हेल्प से वेट कर लूँगी अपने फेस को, देन इसके बाद मैं फेस मास्क लगाऊँगी। फेस मास्क इसके इसलिए क्या कि बहुत टाइम से मैंने आप लोग को कहा कि तकरीबन आप मान लीजिए कि मैंने दिवाली के टाइम में मैंने स्किन केयर मतलब आ, किया था, cleanup कहते हैं जिसे, वो cleanup किया था। तो अब मैं आज आ, मतलब आज कर मतलब उस दिन किया था मैंने और बहुत दिन से मेरे कोई वीडियोस भी नहीं आए हैं तो इसके लिए so sorry guys, please video आप लोग देखा करिए। थोड़ी सी आ, कुछ ना कुछ यहाँ पे नेटवर्क का इशू है, कुछ घर में ज़्यादा मैं बिज़ी हो गई थी तो इस वजह से मैं वीडियोस नहीं डाल पा रही थी। सो अब रेगुलर वीडियोज़ आएंगे बिना किसी गैप के। तो यहाँ पे मैंने फेस पैक लगाया, वो है गुड वाइब्स का पपाया फेस फेस मास्क। इसे मैंने लगाया हुआ है और इसे मैंने ब्रश की हेल्प से लगाया हुआ है। आप देख सकते हैं इसे अच्छे से लगा लेना है एंड then इसको ड्राई हो जाने के बाद में इसको वॉश ऑफ कर देना है। ये बहुत ही अच्छा फेस मास्क है गाइस, इससे फेस आपका काफ़ी ब्राइट हो जाता है, काफ़ी हेल्दी हो जाता है और काफ़ी अच्छा ग्लो देता है, आपको एकदम नेचुरल ग्लो देता है। तो यहाँ मेरा फेस मास्क सूख चुका है, अब मैं इसे वॉश करके आप लोगों से मिलती हूँ। तो आप देख सकते हैं मेरे फेस की ब्राइटनेस गाइज। और थ्रेडिंग को माइंड मत कीजिएगा क्योंकि अभी मैं कहीं भी जा नहीं रही हूँ क्योंकि थोड़ा सा हेल्थ इश्यूज भी चल रहे हैं, तबीयत ठीक नहीं है, तो आप फेस से अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो अब यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ रोज़ मैरी का एसेंशियल ऑयल जो कि है गुड वाइब्स का, और काफ़ी अच्छा ये फेशियल ऑयल है गाइज़। ये आपके रिंकल्स को मतलब हाइड कर देता है, आपके फेस को टाइट ब्राइट कर देता है, बहुत ही अच्छा है। चाहे तो आप जाके ले सकते हैं, इसका लिंक मैं नहीं दे सकती क्योंकि मैंने बहुत पहले परचेज़ किया था और मैं हमेशा अपने आ, हमेशा इसे यूज़ करती हूँ। सो ये आप देख सकते हैं कि मैंने लगा लिया है और इसको आपको डैप डैप करके लगाना है इस फेशियल ऑयल को और काफ़ी अच्छे से इसमें इसे लगाने के बाद आपको हल्की सी सेंसेशन होगी फेस पे। बाकी बहुत अच्छा फेशियल ऑयल है गाइस, बहुत ही अच्छा ट्रीट करता है आपके फेस को। काफ़ी लाइट वेट है और बिल्कुल चिपचिपा और ग्रेसी नहीं है, बहुत ही जल्दी अब्जॉर्ब भी हो जाता है फेस में। तो ये है मेरा लास्ट नाइट, मिलती हूँ लास्ट स्टेप, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो और ब्लॉग के साथ में। तब तक के लिए bye guys, love you all, take care, stay home, stay safe.